प्रिय विद्यार्थियों, सिंधु-सरस्वती सभ्यता की कुछ विशेषताओं के बारे में हम पूर्व में अध्ययन कर चुके हैं। आज हम सिंधु घाटी सभ्यता के आर्थिक जीवन के बारे में अध्ययन करेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कृषि से परिचित थे। जलवायु उनके अनुकूल थी, भूमि उर्वर थी और सिंचाई की सुविधाएँ नदियों के निकट बसे होने के कारण उन्हें पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध थी। और यही कारण था कि वे लोग अनेक प्रकार की फ़सलें उगाया करते थे। गेहूँ और जौ, ये उनके मुख्य अनाज थे और हमें लोथल और रंगपुर से चावल के प्रमाण भी प्राप्त होते हैं, जिससे पता चलता है कि चावल को भी वो उपयोग में लिया करते थे। कपास जो है उसकी कृषि भी बहुत की जाती थी, इस प्रकार के हमें पर्याप्त संकेत मिलते हैं। मटर, तिल, सरसों, तरबूज, खजूर, राई, इन सबसे भी वो लोग परिचित थे। हमें कालीबंगा से जो जुते हुए खेत का प्रमाण मिला है, उससे हमें ये प्रतीत होता है कि वो कृषि करना जानते थे और हल के माध्यम से उसकी जुताई भी करते थे, क्योंकि एक खिलौना जो मिट्टी का है वो हल रूपी है, तो इससे पता चलता है कि वो हल के माध्यम से ही खेतों को जोता करते थे। इसके अतिरिक्त उनके पास अनाज बहुतायत में पैदा होता था, इसका प्रमाण मिलता है हमें वहाँ के अन्नागारों से। जो इतने बड़े-बड़े अन्न के आगार बने हुए हैं, वो इसीलिए है कि उनकी जो फसल थी वो काफी मात्रा में होती थी और इसे वो एकत्रित करके रखना जानते थे। कृषि के अतिरिक्त पशुपालन भी सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का एक मुख्य उद्योग था, उद्योग व्यवसाय था। वो गाय, बैल, भेड़ आदि को पालते थे। बकरी और सुअर के बारे में भी उन्हें ज्ञान था। इसके अतिरिक्त उनकी मोहरों पर हमें बहुत सारे पशुओं के चित्र मिलते हैं, जिससे पता चलता है कि वो उन पशुओं से भी परिचित थे। लोथल से हमें घोड़े की तीन मिट्टी की मूर्तियाँ मिली हैं। सुरकोतड़ा से हमें घोड़े की हड्डियाँ मिलती हैं, जिससे पता चलता है कि संभवतः अरब सागर के माध्यम से घोड़े जो हैं वो बाहर से मंगाए जाते होंगे और घोड़ों से भी संभवतः सिंधु घाटी सभ्यता के लोग परिचित हुए होंगे। कुत्ते और बिल्ली को पालने के प्रमाण भी हमें प्राप्त होते हैं। कछुआ और जो मछली है वो उनके भोजन के अंग थे। तो इस प्रकार जो उनके उपयोगी पशु थे उन्हें सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पाला भी करते थे। अब बात आती है उद्योग और शिल्प की।
बहुत सारे उद्योग थे जिसके बारे में सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जानते थे। चूँकि ये कांस्य युगीन सभ्यता कही जाती है तो स्पष्ट है कि कांसे से तो ये परिचित होंगे ही, और कांसा किस प्रकार बनता है? कांसा बनता है तांबे के साथ जब टिन को मिला दिया जाए तो कांसा बन जाता है। तो दो अलग धातुओं को मिलाकर एक नई धातु को बनाना भी ये लोग जानते थे, और हमें तांबे और कांसे के बहुत सारे बर्तन, उपकरण, मूर्तियाँ इत्यादि मिलती हैं। इसके अतिरिक्त हमें स्वर्ण और चांदी का प्रयोग भी प्राप्त होता है, उसके भी आभूषण आदि हमें यहाँ से प्राप्त हुए हैं। इसके धातु उद्योग के अतिरिक्त मृद भांड उद्योग यानी मिट्टी के बर्तन बनाने का उद्योग भी हमें पता चलता है, क्योंकि जिस विविधता और अच्छी तकनीक के साथ बर्तन मिले हैं तो पता चलता है कि कुछ लोग ऐसे थे जो इस उद्योग में कार्यरत थे। इसके अतिरिक्त बहुमूल्य पत्थरों से जो वस्तुएँ हैं, मूर्तियाँ आदि इत्यादि हैं, वो बनाने संबंधी उद्योग भी प्रचलित था। मन का उद्योग यानी छेद करके बहुमूल्य पत्थरों में या अन्य चीजों में छेद करके और उनके मनके बनाने का जो उद्योग है वो भी प्रचलित था, क्योंकि हमें चन्हू दड़ों से और लोथल से मनका बनाने के कारखाने प्राप्त हुए हैं, जिसमें बहुत बड़े-बड़े बर्तन प्राप्त हुए हैं, जिसमें मनका बनाने के जो प्रोसेस में अलग-अलग स्टेप्स होते हैं, अलग-अलग चरणों के जो पत्थर हैं वो हमें प्राप्त होते हैं। इसी तरीके से बालाकोट से हमें सीप उद्योग के बारे में जानकारी मिलती है। चूँकि सिंधु घाटी सभ्यता में हमें बहुत सारी मोहरें मिली हैं, तो ये पता चलता है कि यहाँ पर मोहर निर्माण का जो उद्योग है वो भी प्रचलित था। इसके अतिरिक्त बहुत सारे घरों से हमें जो तकुए हैं और तकलियाँ हैं, जो कपास से धागा बनाने के काम आते हैं, वो हमें कई घरों से मिले हैं, जिससे पता चलता है कि यहाँ पर वस्त्र निर्माण उद्योग भी प्रचलित था। वस्त्र जो हैं उन्हें रंगा भी जाता होगा, क्योंकि इस तरीके के बड़े बर्तन और रंगों के प्रमाण भी हमें मिलते हैं। फिर बात आती है व्यापार और वाणिज्य की। सिंधु घाटी सभ्यता मुख्यतः एक व्यापारिक सभ्यता थी और यहाँ पर आंतरिक और बाहरी दोनों ही प्रकार का जो व्यापार है वो उन्नत था। अन्न, कच्चा माल, ये सब चीजें मंगाई भी जाती थी और विदेशों में बहुत सारी चीजों का निर्यात भी किया जाता था। मेसोपोटामिया से हमें सिंधु घाटी सभ्यता की लगभग दो दर्जन मोहरें मिली हैं। एक अभिलेख मिलता है जिसमें हमें मेलुहा, मगन और दलमन नाम लिखे हुए मिलते हैं। जो सरगौन के शासक हैं उनका अभिलेख है और इसमें ये तीन नाम जो मिलते हैं उसमें मेलुहा को सिंधु घाटी सभ्यता से समीकृत किया जाता है।
मध्य एशिया, ईरान, अफ़गानिस्तान, बदख्शां, मिस्र, क्रीट, अफ्रीका, सीरिया आदि स्थानों से भी संभवतः सिंधु घाटी सभ्यता का जो व्यापार है वो हुआ करता था। जो हमें तौल की इकाई मिली है, क्योंकि जब व्यापार होगा तो नेचुरल है कि हम चीज़ों को तोल कर या उनको माप कर फिर भेजेंगे तो हमें जो तौल की इकाई मिलती है वो 16 के अनुपात में मिली है। जैसे एक, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ, इस प्रकार के जो बाट है वो हमें प्राप्त होते हैं। मोहनजोदड़ो से हमें एक सीप का बना हुआ पैमाना यानी स्केल मिला है और लोथल से हमें हाथी दांत का बना हुआ स्केल मिलता है, जो ये बताता है कि व्यापार में ये सब चीज़ें काम में आती रही होंगी। अब बात करते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता के कला और शिल्प की। बहुत प्रकार की कलाएँ सिंधु घाटी सभ्यता में प्रचलित थीं, जिनके प्रमाण हमें प्राप्त होते हैं। सबसे पहले मूर्ति कला। हमें मिट्टी की, पत्थर की और धातु की तीनों ही प्रकार की मूर्तियाँ यहाँ से प्राप्त होती हैं। जो मूर्तियाँ मिली हैं उसमें मनुष्य मतलब मानव की जो मूर्तियाँ हैं उनकी संख्या कम है और उनमें भी पुरुष मूर्तियाँ कम है, स्त्री मूर्तियाँ हमें ज़्यादा मिली हैं, देवी मूर्तियाँ हमें ज़्यादा मिली हैं। इसीलिए माना जाता है कि संभवतः मातृ देवी की वो उपासना किया करते थे, नारी शक्ति की वो पूजा किया करते थे। मूर्तियाँ बनाने के जितने तरीके होते हैं उन सब तरीकों से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग परिचित थे। किस प्रकार पत्थर पर तक्षण कर कर, यानी उसको छेनी हथौड़ा से तराश कर, या उसको पिघलाकर सांचे में डालकर, या स्वतंत्र रूप से उसको घड़कर, या बहुत सारी चीज़ों को जोड़कर फिर आपस में मिलाकर उनको, जितने भी प्रकार से मूर्तियाँ बन सकती हैं, सभी तकनीकों से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग परिचित थे। मुहर निर्माण का जो उद्योग था वो भी बहुत प्रचलित था, हम पीछे ये बात कर आए हैं। तो इसके अंदर हम देखते हैं कि जो मोहरें वो बनाते थे उसमें वो बेलनाकार भी मिली हैं हमें, वर्गाकार मिली हैं, आयताकार और वृत्ताकार, इन रूपों में हमें प्राप्त होती हैं। जो मोहरें हैं उन पर हमें कुछ ना कुछ लिखा हुआ मिलता है। एक सींग वाला बैल बना हुआ है, या भैंस है, या बाघ, गेंडा, हिरन, बकरी और हाथ के जो चित्र हैं वो अधिकांश मोहरों पर मिलते हैं। ये जो मोहरें हैं सेलकड़ी पत्थर की बनी हुई हैं, कुछ हैं जो कांचली मिट्टी की या गोमेद की और चर्ट पत्थर जो है उसकी भी मिलती हैं, लेकिन अधिकांश जो है वो हमें सेलखड़ी पत्थर की बनी हुई मिलती हैं।
ये देखिए आप, विभिन्न प्रकार की मूर्तियाँ, जो खिलौने हैं वो सब आपको दिखाई दे रहे हैं। इसमें धातु के भी हैं, मिट्टी की भी हैं और पत्थर की भी दिखाई दे रही हैं। अब आते हैं हम मन के निर्माण कला पर। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो गोमेद, फिरोजा, लाल पत्थर और सेलकड़ी जैसे बहुमूल्य और अर्ध कीमती पत्थरों से बने अति सुंदर मनकों का प्रयोग किया करते थे। इन मनकों से वो अपने जेवर आदि ये सब चीजें बनाया करते थे। यहाँ तक कि हमें सोने और चांदी के मनके भी प्राप्त हुए हैं। और जो कारखाना है, हम पहले भी चर्चा कराए हैं, मनके बनाने का कारखाना उनका चन्हुदड़ो और लोथल से प्राप्त हुआ है। मृदभांड की जो कला थी, मिट्टी के बर्तन बनाने की जो कला थी, वो भी बहुत उल्लेखनीय थी। मुख्यतः जो बर्तन बनते थे वो लाल और गुलाबी रंग के बने हैं। अधिकांश बर्तन हमें बिल्कुल सादे मिलते हैं, उन पे कोई चित्र बना हुआ नहीं है, लेकिन कुछ हैं जो हमें चित्रित भी मिलते हैं, लेकिन ऐसे भांडों की संख्या कम है, ऐसे बर्तनों की संख्या कम है। और जो चित्रण है वो किस प्रकार मिलता है कि जो बर्तन है उस पे पहले तो लाल रंग का पूरा लेप लगाया हुआ है, पूरा उसको लाल किया है, उसके बाद काले रंग से वो उसके ऊपर अलंकरण करते हैं। ये देखिए आपको चित्र में दिखाई दे रहा है किस तरीके से लाल रंग का लेप है, गुलाबी रंग का लेप है और फिर काले रंग से उस पे विभिन्न प्रकार की चित्रकारी की हुई है। नीचे आप देख रहे हैं जो बर्तन, जिसमें विविध प्रकार के जो बर्तन हैं वो आपको दिखाई दे रहे हैं और एक तरफ आपको मनके मिल रहे हैं जो बहुमूल्य पत्थरों के हैं और इनमें बीच में छेद किया गया है। ये जो छेद करना है ये भी एक बहुत ही अनोखी कला है, क्योंकि अगर आपने ठीक से नहीं किया, ठीक दबाव नहीं दिया तो ये मनके जो है वो टूट सकते हैं। अब आते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि पर चर्चा करने। हमें 2500 से अधिक लेख मोहरों पर मिलते हैं, कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, लेकिन अभी तक हम इसे नहीं पढ़ पाए हैं। जो सबसे लंबा अभिलेख सिंधु घाटी सभ्यता का प्राप्त होता है वो सत्रह अक्षर का है और ऐसा माना जाता है कि संभवतः ये चित्रलिपि है, यानी जो अक्षर बने हुए किसी चित्र के रूप में बने हुए हैं, इसे चित्रात्मक लिपि माना जाता है। और जो बीबी लाल हैं उन्होंने निष्कर्ष निकाला है कि जो सैंधव लिपि थी वो दाहिनी से बाईं ओर को लिखी जाती थी।
लेकिन इसका अभी कोई प्रमाण नहीं है और सिंधु लिपि जब तक हम नहीं पढ़ पाते हैं, जब तक उसकी पहचान नहीं होती है, तब तक हम इसके बारे में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते हैं। विज्ञान और तकनीक की यदि हम बात करें तो गणित से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग परिचित थे, क्योंकि जो तौल की इकाई है उनकी और जिस प्रकार पूरे सोलह के अनुपात में सारे बाट बने हुए हैं तो वो बताते हैं कि वो लोग गणित से परिचित थे। चिकित्सा विज्ञान के भी वो जानकार थे, क्योंकि हमें जो औषधि रूप में प्रयुक्त होने वाली वस्तुएँ हैं, जैसे शिलाजीत है, हिरन के सींगों का जो चूर्ण है या समुद्र का फेन है, ये चीजें हमें वहाँ उपलब्ध हुई हैं, जिससे पता चलता है कि इनके औषधि जो स्वरूप था इनका, उससे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जानते थे, उसे परिचित थे। शल्य क्रिया के भी हमें उदाहरण मिले हैं। कालीबंगा और लोथल से हमें स्कल मिली है, जिसपे पता चलता है कि उनकी शल्य क्रिया की गई थी। और एक जो व्यक्ति था वो तो शल्य क्रिया के दौरान ही उसकी मृत्यु हो गई थी, लेकिन एक व्यक्ति था जो शल्य क्रिया के उपरांत भी कुछ समय तक जीवित रहा था। धातु विज्ञान को भी वो जानते थे। धातुओं की ढलाई करना और उनसे दो भागों को जोड़कर फिर बनाना, दो अलग-अलग धातुओं को जोड़कर नई धातु तैयार करना, इन सबसे वो परिचित थे। इसके अतिरिक्त विविध रंगों को तैयार करने की तकनीक भी उन्हें आती थी, जिससे वो वस्त्र आदि रंगने के काम में लिया करते थे। ये सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि दिखाई दे रही हमें, अभिलेख हैं मोहर पर, लेकिन इन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। अब प्रश्न उठता है कि वो सिंधु घाटी सभ्यता जो इतनी विकसित थी, इतनी नगरीय थी और जिसकी नगर नियोजन, जिसकी जल निकास व्यवस्था, जिसका आर्थिक जीवन इतना उन्नत था, उस सभ्यता का पतन कैसे हो गया? जो इतनी विस्तृत थी उसका पतन कैसे हो गया? तो उसके कारण, उसके बारे में जो इतिहासकार हैं उन्होंने विभिन्न अनुमान लगाए हैं, उसकी हम चर्चा करेंगे। मार्शल ने मोहनजोदड़ो को देखते हुए और मैके ने चन्हूदड़ो को देखते हुए और जो एस आर राव हैं उन्होंने लोथल को और भगत राव को देखते हुए ये बताया है कि ये नगर बाढ़ आने के कारण नष्ट हो गए। हमने नगर नियोजन के जब हम अध्ययन कर रहे थे तो उसमें हमने देखा था कि नदियों की बाढ़ से बचने के लिए संभवतः सुरक्षा प्राचीरें बनाई गई थी।
और उसको देखते हुए और कुछ प्रमाणों को, पुरातत्व के प्रमाणों को देखते हुए इन इतिहासकारों ने ये माना है कि बाढ़ के कारण सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हो गया। व्हीलर और गार्डन चाइल्ड, उन्हें कुछ ऐसे कंकाल मिले, नर कंकाल, जिस पर ऐसा लगता है कि उन पर कोई आघात हुआ हो तो उन्होंने ये कहा कि सिंधु घाटी सभ्यता पर बाहरी आक्रमण हुआ था, जिस कारण वो नष्ट हो गई। हालाँकि कुछ समय बाद इन्होंने खुद ही अपने इस मत को समर्थन नहीं दिया, लेकिन एक कारण ये भी माना जाता है। स्टीन और ए घोष, उन्होंने कहा कि पर्यावरण और जलवायु के प्रतिकूल हो जाने के कारण सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हो गया। पर्यावरण, यानी उन्होंने, उनका मानना था कि नदियाँ जो हैं, उन्होंने मार्ग बदल लिया या उन्होंने लकड़ी का, चरागाहों का बहुत अधिक उपयोग करा तो वो वहाँ से खत्म होने लगी, ऐसे में उन्हें वहाँ से हटकर जाना पड़ा। या बहुत अधिक सिंचाई की तो नदियों का जो जल स्तर है वो घट गया और इस कारण उन्हें वहाँ से जाना पड़ा। तो पर्यावरण और जलवायु के प्रतिकूल हो जाने के कारण, बदल जाने के कारण सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को वो स्थान छोड़ना पड़ा और कहीं और माइग्रेट करना पड़ा। एक जो प्रमाण है वो ये दिया जाता है, एक कारण जो दिया जाता है वो है प्रशासनिक शिथिलता का हो जाना। वास्तव में जो मोहनजोदड़ो हड़प्पा के जो नगर बने हुए हैं, उन नगरों में हम देखते हैं कि जो जन सामान्य के जो भवन बने हुए हैं वो इतने अच्छे बने हुए हैं कि कोई भी भवन दो इंच या पाँच इंच एक दूसरे से आगे पीछे नहीं है, सब बिल्कुल एक कतार में बने हुए हैं। तो जिससे पता चलता है हमें कि कोई प्रशासनिक संस्था ऐसी थी जिसने पूरी तरह से उनके ऊपर नियंत्रण रख रखा था और जिनके नियमों के अंतर्गत सब लोग रहते थे। लेकिन कालांतर के जो हमें नगर मिले हैं उसमें भवन जो है आगे पीछे हो रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि संभवतः जो प्रशासन की संस्था थी वो कमजोर हो गई थी, शिथिल हो गई थी, जिस कारण सिंधु घाटी सभ्यता का अंत हो गया। कैनेडी जो है वो एक और कारण देते हैं, वो कहते हैं कि कोई महामारी ऐसी आई जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता के बहुत सारे लोग एक साथ मारे गए और बाकी लोग जो बचे वो उससे बचने के लिए उस जगह को छोड़कर वहाँ से चले गए। एक एम आर साहनी हैं जिन्होंने कहा है कि भूमि के अंदर जो परिवर्तन हुए उन परिवर्तनों के कारण सिंधु घाटी सभ्यता को नष्ट होना पड़ा और वहाँ के जो लोग हैं उन्हें अन्यत्र कहीं जाना पड़ा। खैर, हम निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये निश्चित है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो इतनी विकसित थी, इतनी विस्तृत थी, इतनी समृद्ध थी, कोई ना कोई कारण या हो सकता है एक से अधिक कारण रहे हो और सिंधु घाटी सभ्यता पतनोन्मुख हो गई हो।